ये तेरी नरम सी धूप में अब से।
सो हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा जैसा आपने वीडियो के स्टार्ट में देखा वैसा trending lyrics status video आप किसी भी गाने के ऊपर कैसे बनाएंगे। अगर आप किसी भी सॉन्ग के ऊपर सेम ऐसी वीडियो अगर आप बनाना चाहते हैं तो उसका बनाने का पूरा प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में पूरा स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो यहाँ पर इस वाले वीडियो का जो लिरिक्स है उसको आप Alight Motion से बना सकते हैं। तो Alight Motion का बनाने के लिए आपको यहाँ पर मैंने XML preset दिया हुआ है, तो उस वाले XML preset को साथ ही इस वाले वीडियो से रिलेटेड जितने भी materials है उसको आप कैसे डाउनलोड करेंगे वो मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ। तो उसके लिए आपको मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाने के बाद जो All Materials लिखा है उसके जो लिंक है वहाँ पर आपने क्लिक कर लेना है। जैसे क्लिक करोगे ये वाली पेज ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आपको एक आर्टिकल मिलेगा। आर्टिकल का टाइटल है what is YouTube shorts it's real tech friend. इस वाले आर्टिकल के अंदर मैंने सारे materials और साथ ही XML preset दिया हुआ है, तो वहाँ से सबको डाउनलोड कर लीजिए। अगर आर्टिकल में से डाउनलोड करने कोई भी दिक्कत होती है तो how to get my materials की वीडियो आप देख लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिर यहाँ से बैक आ जाइए और फिर Alight Motion application को ओपन कर लीजिए, प्लस के आइकन पे क्लिक कीजिए और नाइन एट सेक्शन के नया प्रोजेक्ट ओपन कर लीजिए। अब यहाँ पर आपको प्लस के आइकन पे क्लिक कर देना है, ऑडियो के ऑप्शन पे जाना है और जिस भी गाने पे आप स्टेटस वीडियो बनाना चाहते हैं उस वाले सॉन्ग को यहाँ पर ऐड कर देना है। सॉन्ग को ऐड करने के बाद आपको सॉन्ग के आगे आना है और जितनी भी सेकंड की आप वीडियो बनाना चाहते हैं उतनी सेकंड आगे आने के बाद सॉन्ग को कट करना है। तो सॉन्ग वाले लेयर पे आप क्लिक कीजिए और इस वाले लास्ट वाले बटन पे आप क्लिक कीजिए, सॉन्ग यहाँ से कट हो जाएगा। फिर आपने स्टार्ट वाले पॉइंट पे फिर से आ जाना है। यहाँ पे आपने प्लस के आइकन पे क्लिक कर लीजिए। फिर आपको यहाँ पे मीडिया के ऑप्शन पे जाना है और मैंने जो materials दिए उसमें से एक मैंने फ्रेम दिया हुआ है, उस वाले फ्रेम को आपको यहाँ पे ऐड कर लेना है। तो इस वाले फ्रेम को आप यहाँ पे ऐड कर लीजिए। फ्रेम को ऐड करके यहाँ से बैक आना है और फिर से प्लस के आइकन पे क्लिक कर देना है, मीडिया पे जाना है। अब आप जिस भी फोटो पे आप वीडियो एडिट करना चाहते हैं उस वाली फोटो को यहाँ पर आपने सेलेक्ट करके ऐड कर देना है। फोटो को ऐड करने के मूव एंड ट्रांसफॉर्म के ऑप्शन पे जाइए, स्केल के ऑप्शन पे जाइए और इसका स्केल थोड़ा सा बढ़ा दीजिए। फिर यहाँ पे पोजीशन के ऑप्शन पे जाके अच्छे से आप पोजीशन को सेट कर लीजिए। इसके बाद आपको यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद फिर से आपको यहाँ से बैक आना है। अब स्टार्ट वाले पॉइंट पर रख प्लस के आइकन पे क्लिक कर लेना है, फिर से मीडिया पे जाना है और मैंने materials में एक पार्टिकल्स वीडियो दिया हुआ है, उस वाले पार्टिकल वीडियो को आप यहाँ पे ऐड कर लीजिए। पार्टिकल्स वीडियो को ऐड करने के बाद आपको यहाँ पर इस वाले वीडियो लेयर पे क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पे ब्लेंडिंग ओपेसिटी पे जाना है, यहाँ से आपको लाइटन पे जाना है और स्क्रीन सिलेक्ट कर लेना है। अब इसके बाद यहाँ से बैक आ जाइए। इसके बाद आपने जितनी सेकंड की सॉन्ग रखी हुई है उस वाले पॉइंट पे जाना है। सॉन्ग जहाँ पर तक है वहाँ तक आप आ जाइए। यहाँ पे आने के बाद आपको जो वीडियो आपने ऐड किया उसको यहाँ से कट कर देना है और जो दो इमेज आपने ऐड करी उन दोनों इमेज को यहाँ तक आपको लेके आना है। तो इस वाले बटन पे आप क्लिक करेंगे, लेयर पे क्लिक करेंगे और इस वाले बटन पे आप क्लिक करेंगे। ओके, अब आपने फिर से स्टार्ट वाले पॉइंट पे आना है। अब ये जो फ्रेम वाले लेयर है उसके आगे हम यहाँ पे क्लिक करके रखेंगे और इस वाले फ्रेम को एकदम ऊपर लेके आप लोग आ जाना है। ओके, अब फ्रेम वाले लेयर पे आप क्लिक कर लीजिए, फिर इफेक्ट पे जाइए, इफेक्ट पे आने के बाद आपको जाना है ऐड इफेक्ट पे और यहाँ से आपको क्रोमा की को सिलेक्ट कर देना है और स्टैंडर्ड सेटिंग रखना है। अब यहाँ पे कलर पे जाना है और रेड कलर सिलेक्ट करना है। अब इसका जो थ्रेशोल्ड है उसको आपने बढ़ाना है। जितना हमारा जो यहाँ पे रेड कलर दिख रहा है वो जैसे हट जाता है वहाँ तक अब इसको आप बढ़ा दीजिए। ओके, इतना कर लीजिए। अब दोस्तों यहाँ से आपको बैक आ जाना है। अब बैक आने के बाद अब हमें यहाँ पर लिरिक्स को लिखना है। तो लिरिक्स को लिखने के लिए आपको यहाँ पे प्लस के आइकन पे क्लिक कर लेना है। पहले सॉन्ग को सुन लेना है, फिर प्लस के आइकन पे आप क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पे टेक्स्ट पे जाना है और सॉन्ग में जो भी आपका पहले पहला लिरिक्स बजा है वो आपने यहाँ पे लिखना है। जैसे कि मेरे सॉन्ग में यहाँ पे कुछ यहाँ पे इस तरीके से बजता है तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, खोलू जो आंखें, ये इतना बड़ा कुछ बजता है सॉन्ग के स्टार्ट में, वो मैंने यहाँ पे लिख दिया। इसके बाद अब आपको यहाँ पर सॉन्ग वाले लिए जो टेक्स्ट ऐड किया उस टेक्स्ट लेयर को आपको पूरी वीडियो में आगे तक लेना है। आप इसलिए एंड वाले पॉइंट पे आके इस वाले जाके इस वाले बटन पे आप क्लिक कर लीजिए तो ये वाला जो टेक्स्ट होगा पूरी वीडियो में आ जाएगा। अब फिर से इस पर आप क्लिक कर लीजिए, एडिट टेक्स्ट पे जाइए और पहले तो इसको आप नीचे ले लीजिए, मूव एंड ट्रांसफॉर्म के ऑप्शन पे जाके इसको आप इस तरह से नीचे ले लीजिए और अच्छे से इसको एकदम बीच में आप सेट कर लीजिए। फिर यहाँ से बैक आइए, एडिट टेक्स्ट पे जाइए। एडिट टेक्स्ट पे जाने के बाद आपको यहाँ पर फॉन्ट को ऐड करना है। एडिट टेक्स्ट पे जाइए और जो मैंने फ़ॉन्ट यूज़ किया वो वाला फ़ॉन्ट को आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। इस वाले फ़ॉन्ट का लिंक भी आपको मटेरियल के साथ मिल गया होगा, तो इसको इस तरह से सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद आपको कलर पे जाना है और कलर में आपको ब्लैक कलर सेलेक्ट करके रखना है। इसको आपको एकदम बीच में ही रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो ऊपर की तरफ कोने में आपको ऑप्शन मिलता है वहाँ से भी आप कर सकते हैं। पहले इसको कलर का ब्लैक कलर कर लीजिए और इसके बाद इस तरफ देखिए कोने में एक ऑप्शन मिलता है, वहाँ इससे भी आप इसको एकदम बीच में आप कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको अपने हिसाब से इसको एकदम बीच में परफेक्टली कर लेना है। इसके बाद यहाँ से हम बैक आएंगे। अब यहाँ पर आपको सॉन्ग को प्ले करके ये जो फर्स्ट आपने लिखा है वो जहाँ पे ख़त्म होता है वहाँ तक आपको कट मारना है, ठीक है। तो इसको हम यहाँ पे सुन लेंगे। सुनने के बाद ये जो हमने लिखा है वो जहाँ पर भी ख़त्म होगा वहाँ पर आपको रुक जाना है। फिर लेयर पे क्लिक करके यहाँ से इस तरह से कट लगा देना है। इसका फिर से आप प्ले करेंगे, दूसरे लिरिक्स जहाँ पे खत्म हो गए वहाँ पे आप रुक जाएंगे, फिर से यहाँ पे जाके इसको इस तरह से कट कर लेंगे। तो इसी तरीके से आपके सॉन्ग में जितने भी लिरिक्स आते हैं उतने आपको इस तरीके से कट लगा देने हैं, ठीक है। तो अब मैं इस तरीके से पूरे सॉन्ग में लगा लूँगा। इसके बाद फिर से स्टार्ट वाले पॉइंट पे आ जाना है। अब यहाँ पर आपकी फर्स्ट जो लेयर एकदम परफेक्ट है, फिर दूसरी जो लेयर है वहाँ पे आपने जाना है, फिर एडिट टेक्स्ट पे जाना है और सॉन्ग में आगे का जो भी कुछ लिरिक्स बजा वो आपने एडिट कर लेना है, ठीक है। इस तरीके से पूरी सॉन्ग में आप एडिट कर लीजिए। इसके बाद सॉन्ग में हमें यहाँ पे इफेक्ट ऐड करना है, साथ ही फोटो में भी इफेक्ट ऐड करना है। उसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पे मेरे XML preset की जरूरत पड़ेगी। XML preset को मैंने मटेरियल के साथ दिया हुआ है, उसको आपको अपने Alight Motion में इंपोर्ट कर लेना है। अगर आपको इंपोर्ट करना नहीं आता है तो कोई भी दिक्कत होती है तो कैसे करते हैं उसका अलग से वीडियो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, how to import XML in Alight Motion. उस वाले वीडियो को देख के इंपोर्ट कर लीजिए। फिर फर्स्ट नंबर पे होगा यहाँ पे प्रोजेक्ट्स में, उस पर जाना है। फिर यहाँ पे ये देखिए टेक्स्ट लेयर होगा नीचे वाला, उस वाले लेयर को आपने क्लिक कर लेना है इस वाले। फिर इफेक्ट पे जाना है, तीन डॉट पे जाना है और यहाँ से कॉपी इफेक्ट कर लेना। अब यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद फिर से अपने एडिटिंग प्रोजेक्ट पे जाइए और अपने जो फर्स्ट वाले लेयर है उस पर जाइए, इफेक्ट पे जाइए और इसको यहाँ पे तीन डॉट पे जाके पेस्ट इफेक्ट कर लीजिए, ठीक है। ये फिर फर्स्ट लेयर में ही आपने कर लेना है। फिर यहाँ से बैक आना है, फिर से मेरे XML preset में आपको आ जाना है।
यहाँ पे आने के बाद यहाँ पर ये इमोजी वाली एक लेयर होगी, उस वाले लेयर पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे जाके इसको कॉपी लेयर कर देना है। यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद अपने प्रोजेक्ट पे जाइए, यहाँ पे प्लस के आइकन पे क्लिक कीजिए और इसको आप यहाँ पे पेस्ट लेयर कर दीजिए। ओके, इसके बाद इसको आपको यहाँ से इसको नीचे लेके आ जाना है। हमारा जो टेक्स्ट लेयर है उसके नीचे आपको लगा देना, लिरिक्स के नीचे। अब यहाँ से फिर से बैक आ जाना है, फिर से मेरे XML preset में आपको जाना है। यहाँ पर आपको एक पीछे की तरफ ये वाली लेयर मिलेगी, उस वाले लेयर पे आपको क्लिक कर देना है, सर्कल वाली। फिर यहाँ से इफेक्ट पे जाना है। इफेक्ट पे आने के बाद यहाँ पे तीन डॉट पे जाके कॉपी इफेक्ट करना है। अब यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद अपने प्रोजेक्ट पे जाइए और जो आपकी फ़ोटो लेयर होगी, जो भी आपने अपनी फ़ोटो ऐड करी या तो फिर किसी की भी ऐड करी, उसको वाले फ़ोटो पे जाके इफेक्ट पे जाके तीन डॉट पे जाके पेस्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर आपकी फ़ोटो में इफेक्ट लग जाएगा। अब फिर से एंड वाले पॉइंट पे आइए। यहाँ पर हमने जो एक इमोजी लेयर बनाया, ऐड, ऐड किया है, उस वाले इमोजी लेयर पे आपने जाना, ठीक है, जो ऊपर की तरफ मिलेगी आपको। तो इमोजी लेयर पे जाइए और इसको एंड तक ले लीजिए। ओके, इसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमारे देखिए फर्स्ट वाले जो लिरिक्स लेयर है उसमें हमें इफेक्ट कुछ ऐड करने भी बाकी है, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए, इसको अगर आप प्ले करेंगे तो इसमें जो ऊपर की तरफ आ रहा था वो अभी नहीं आएगा। फोटो में इफेक्ट एकदम परफेक्टली लग चुका है। तो अभी फिर से स्टार्ट वाले पॉइंट पे आएंगे, फर्स्ट वाली लेयर पे हम जाएंगे, लिरिक्स वाले। यहाँ पे इफेक्ट पे जाना है, फिर यहाँ पे ऐड इफेक्ट पे जाना है और यहाँ से नीचे आपको टेक्स्ट पे जाना है और इसको आपको टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म सेलेक्ट कर लेना है और स्टैंडर्ड सेटिंग रख देना है। ओके, इसके बाद अब आगे का जो भी प्रोसेस है एकदम परफेक्टली आप ध्यान से देख लीजिएगा, एकदम आपको सही से आपको सेटिंग करनी होगी तभी जाके एकदम परफेक्टली लिरिक्स बनेंगे। तो इस यहाँ पे आने के बाद नीचे जो टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म हमने ऐड किया उस वाले इफेक्ट को आपने ओपन कर देना है। तो यहाँ से टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म पे चले जाइए, इसको ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद सबसे पहले जो स्टार्ट मिलेगा उस वाले स्टार्ट पे जाना है और स्टार्ट में जो जीरो जीरो है उसको आपको हंड्रेड कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ से इसको बढ़ा के आप हंड्रेड कर लीजिए। हंड्रेड करने के बाद यहाँ से आपको नीचे आ जाना है, एंड मिलेगा, एंड पे आना है। एंड पे आने के बाद जो हंड्रेड परसेंट है उसको आपको नाइन्टी फाइव परसेंट करना है। तो इसको थोड़ा सा कम करेंगे और इसको हम नाइन्टी फाइव परसेंट कर लेंगे। ओके, इसको इतना कर लीजिए। इसके बाद आपको यहाँ से नीचे की तरफ आना है। तो यहाँ पर आपको इसके नीचे फेस का ऑप्शन मिलेगा, फेस के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद स्टार्ट वाले पॉइंट पे रहना है और यहाँ पर एक प्लस का आइकन आपने ऐड कर देना है। इसके बाद यहाँ से आपने आगे की तरफ आ जाना है, जो एक आपको यहाँ पर प्लस का आइकन दिख रहा है वहाँ पे आना है और यहाँ पर एक और प्लस का आइकन ऐड कर देना है। ओके, इसके बाद आपने इसको जीरो जीरो ही रखना है। अब आपको फिर से स्टार्ट में जो फर्स्ट हमने प्लस का आइकन ऐड किया उस वाले पॉइंट पे आपने जाना है। तो यहाँ से आप फिर से प्लस का जो फर्स्ट वाला प्लस ऐड किया वहाँ पे आपको आना है। फर्स्ट वाले प्लस का आइकन पे आने के बाद इसके बाद आपको जो फेस है उसको आपको बढ़ा के हंड्रेड परसेंट कर देना है, ठीक है। तो इसको बढ़ा के आप हंड्रेड परसेंट कर लीजिए। तो ये हम हंड्रेड परसेंट करेंगे। ओके, इतना करने के बाद आपको यहाँ से फिर से नीचे की तरफ आ जाना है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा कंपोनेंट, तो कंपोनेंट पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद नीचे आपको मिलेगा एंगल वाई, एंगल वाई पे आपको आ जाना है। तो एंगल वाई पे आने के बाद इसको आपने इस तरीके से माइनस में लेके जाना है और इसको आप माइनस में एटी तक लेके आ जाइए, ठीक है, माइनस एटी कर लीजिए। इसके बाद यहाँ से फिर से नीचे आ जाइए।
नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन देखने को मिलेगा स्केल का। तो स्केल के ऑप्शन पे आना है। स्केल पे क्लिक करने के बाद यहाँ से अब आपको इसको थोड़ा सा बढ़ाना है। ओके, तो इसको बढ़ा के आपको 1.00 कर देना है। इसके बाद आपको फिर से नीचे की तरफ आप जाना है। तो यहाँ से हम नीचे जाएंगे, इन दोनों में आपको कोई भी सेटिंग्स नहीं करने हैं। इसके नीचे आपको आना है और यहाँ से ये जो डॉट है इसको आपको इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद आपको यहाँ से फिर से नीचे आना है और एस इन है उसको आपको 100% कर देना है और एस ये है आउट है उसको आपको माइनस हंड्रेड कर देना है। ओके, इसके बाद यहाँ पर आपका पूरी सेटिंग्स कंप्लीट हो चुकी है। अब आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। अब यहाँ से हम बैक आएंगे और इसको अगर आप प्ले करेंगे तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से आपकी ये लिरिक्स एकदम परफेक्टली बन के तैयार हो चुकी है। अब आपको यहाँ से इस लेयर पे जाके इफेक्ट पे जाके तीन डॉट पे जाके इसको कॉपी इफेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपकी जितनी भी लिरिक्स लेयर आपने बनाई हुई है सभी लेयर में आपको इसको इफेक्ट पे जाके पेस्ट कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे आगे जाएंगे, लिरिक्स लेयर पे हम क्लिक करेंगे, इफेक्ट पे जाएंगे और यहाँ पे तीन डॉट पे जाके पेस्ट कर लेंगे। तो आपने जितनी भी लिरिक्स बनाई है सभी में आपको इसको पेस्ट कर लेना है। जैसे पेस्ट कर लोगे आपकी कुछ इस तरीके से पूरी वीडियो बन के तैयार हो जाएगी, ठीक है। तो जैसे आपकी वीडियो बन के तैयार हो जाती है इसके बाद आपने वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेना। जैसे एक्सपोर्ट करोगे वीडियो आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ आप सभी को आज की हमारी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कर लीजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए।